इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है, हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले, अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते है और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। या खाने के बिना ले सकते हैं, लेकिन बहतर यह होगा कि इसे रोजाना एक ही समय पर लें। इस दवा को लेते समय अपने डॉक्टर की सलाह का पालन करें। यह सिर्दद, निस्तबधता, चेहरे, कान, गर्दन और धर में गर्मी की भावना, टकने की सूजन, धीमी गती से हिरदय गती और मतली जैसे दुश प्रभाव पैदा कर सकता है। इस से चक्कर भी आ सकते हैं। इसलिए जब तक आप यह नजान ले की यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है। तब तक गाड़ी न चलाएं या ऐसा कुछ भी न करें जिसमें मानसिक ध्यान केंद्रित करने की आवश्यक्ता हो। सूजन को कम करने के लिए बैठ कर अपने पैरों को उपर उठाएं। उपचार के दौरान आपसे रक्ट चाप, गुर्दा की कारे प्रनाली, रक्ट शरकरा स्तर और इलेक्ट्रोलाइट स्तर की नियमित निग्रानी के लिए कहा जा सकता है। इसे लेने से पहले अपने या किड्नी की कोई समस्या है। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। आपको अपने डॉक्टर को यह भी बताना होगा कि आप कौन सी अन्य दवाएं ले रहे हैं। विशेश रूप से वे जो उच्छ रक्चाप या हृदय की स्थिती का इलाज करने के लिए उपयोग की जाती हैं। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें। और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नो और नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।